सो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एपिसोड थ्री को। एपिसोड की शुरुआत में हम भीम को देखते हैं जो कि सोकर उठता है। उसे रात के बारे में सिर्फ इतना याद होता है कि वो पुम के बहुत ज़्यादा क्लोज चला गया था। तैयार होकर वो नीचे जाता है अपनी आंटी के पास। उसकी आंटी उसे कहती है कि रात तुमने बहुत ज़्यादा पी रखी थी, तुम्हें कुछ याद भी है? पीम कहता है मैं घर पर कैसे आया था? आंटी कहती है तुम्हारा फ्रेंड तुम्हें लेकर आया था। पीम फिर से उसी मोमेंट के बारे में सोच रहा होता है जब वो पुम का फेस पकड़ रहा था और कह रहा था कि तुम्हारी आंखें, तुम्हारी नाक और तुम्हारा मुंह कितना ज़्यादा अच्छा है। फिर वो कॉलेज चला जाता है और क्याऊ के साथ बैठा होता है और कह रहा होता है मेरे सर में ना बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। क्याऊ कहता है वैसे लास्ट नाइट तुम बहुत ज़्यादा टल्ली हो गए थे, तुम घर कैसे गए? पीम उसे नहीं बताना चाहता था कि पुम उसे घर छोड़कर आया, इसीलिए वो बात को घुमाते हुए कहने लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा लेज़ी हूँ, मुझे काम करने का मन नहीं कर रहा। तभी वहाँ पर तोई आ जाता है। पीम कहता है कहाँ जा रही हो? तोई कहता है मुझे मेरी क्लासेस के लिए जाना है, मैट मेरा इंतज़ार कर रहा होगा तो मैं चलता हूँ। तभी वो देखता है क्यों ना डम्पलिंग्स खा रहा था और वो उसकी डम्पलिंग्स लेकर वहाँ से भाग जाता है। फिर हम देखते हैं पुम को जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ बैठा होता है। वहाँ पर तैन आ जाता है और पुम को डेजर्ट देकर कहता है प्लीज़ ये अपने भाई को दे देना। पुम कहता है तुम भी तो उसे दे सकते हो ना। तहन कहता है मैं इतना ब्रेव नहीं हूँ, तुम उसके भाई हो ना, तो प्लीज़ मेरे लिए उसे दे देना ना। पुम कहता है पर मैं उसे ऐसे डेजर्ट नहीं देता कभी। तहन कहता है तो कोई बात नहीं, अब दे देना। पुम कहता है ठीक है ठीक है दे दूँगा। पुम और तैन के फ्रेंड्स कहने लगते हैं तैन तुमने बताया नहीं, तुम फैंग के साथ फ्लर्ट कर रहे हो। तभी वहाँ पर फैंग आ जाता है। पुम उसे कहता है तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? फैंग कहता है मैं लंच करने के लिए कैंटीन में आया था। पुम कहता है मैं तुम्हारे लिए डेजर्ट लेकर आया था और वो उसे डेजर्ट दे देता है। फैंग बहुत खुश हो जाता है डेजर्ट के लिए और वो पुम को thanks कहता है और डेजर्ट लेकर वहाँ से चला जाता है। पीम ना अपने फ्रेंड्स के पास बैठा होता है। तभी उसे पुम का मैसेज आता है जो उसे कह रहा होता है कि मैं तुम्हें लेने के लिए आ रहा हूँ, इंतज़ार करना मेरा। थोड़ी देर बाद पुम आ जाता है। पीम उसके साथ कार में बैठ के चला जाता है। वही क्या उसे कहने लगती है ये कौन था, कहीं ये हमसे छिप कर किसी को डेट तो नहीं कर रहा। क्यों कहता है मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता। वही कहती है ऐसे कैसे नहीं पता, क्या तुमने नहीं देखा उसकी कार में कौन बैठा था? चलो अभी के अभी उसे फ़ोन करो और कहो कि वो कुछ भूल गया है। पुम पीम को कैंटीन में लेकर आता है और उससे पूछता है कि तुम्हें क्या खाना है। पीम कहता है मुझे कुछ भी नहीं खाना, लेकिन उसके पेट से ना आवाज़ आ रही होती है जिस पर पीम हंसने लगता है। पीम कहता है तुम मुझे यहाँ पर लेकर क्यों आए? पुम कहता है तुम मेरे नौकर हो, पर मैं तुम्हें ये बताना ही भूल गया कि तुम्हें मेरे लिए क्या क्या करना है।
देखो तुम्हें ना मेरे घर का काम करना है, मेरे घर की सफाई करनी है, मेरे कपड़े भी वॉश करनी है। पीम कहता है ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया? पुम कहता है दो लाख के बदले में ये कुछ भी नहीं है। जिस पर पीम कहता है पर मेरे काम का क्या, उसकी भी कोई वैल्यू है जिसे तुमने ख़राब कर दिया। पुम कहता है बताओ उसकी कॉस्ट कितनी है, मैं तुम्हें दे दूँगा। पीम कहता है ठीक है फिर लाओ दो लाख रुपए लेकर आओ, बस मुझे इतना ही चाहिए। पुम कहता है मैं तुम्हें सारे पैसे दे दूंगा पर काम ख़त्म होने के बाद। पुम फिर पीम के साथ शॉपिंग करने के लिए जाता है और सारे शॉपिंग बैग ना पीम से उठवाता है। पीम बहुत ज़्यादा थक जाता है और कहता है मैं थक गया हूँ और मुझे प्यास लगी है तो इसीलिए मुझे अब कुछ पीना है। पुम कहता है ठीक है। पीम अपने लिए ड्रिंक ऑर्डर करता है लेकिन उसके हाथों में तो शॉपिंग बैग्स थे, इसीलिए वो अपनी जेब से पैसे नहीं निकाल पा रहा होता। पुम ये सब देख लेता है और वो पीम के ड्रिंक के पैसे दे देता है। पीम बैठकर ड्रिंक पीने लगता है। पुम कहता है चलो अब यहाँ से चलते हैं। पीम कहता है अभी तो मैं बैठा हूँ, अभी तुम्हें इतनी जल्दी क्या है? पुम फिर उसकी तरफ देखता है और उसे कुछ मस्ती सूझती है और वो पीम से कहता है मुझे ना थोड़ा काम है, मैं अभी आता हूँ, तुम मेरा इंतज़ार करना। पीम कहता है ठीक है मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा लेकिन जल्दी आना। पुम वहाँ से चला जाता है। वो तो घर चला जाता है लेकिन पीम उसका इंतज़ार कर रहा होता है कि वो कब आएगा। पुम जब अपने घर जाता है तो फैंग उसे देखकर कहता है कि आज तुम बहुत खुश लग रहे हो, क्या बात है? पुम कहता है आज मैंने कोई मज़ेदार चीज़ की, इसीलिए मैं आज बहुत ज़्यादा खुश हूँ। पीम ना पुम को कॉल भी कर रहा होता है लेकिन पुम उसकी कॉल पिक नहीं करता। उसके बाद ना हम तैन को देखते हैं जो कि पन और चैन को अपने साथ एक रेस्टोरेंट में लेकर आया था। चैन कहता है कि तुम हमें यहाँ पर क्यों लेकर आए हो? तैन कहता है मैं बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहा था। इमेजिन करो अकेले कॉन्डो में रहना, अकेले खाना, अकेले सोना, इसीलिए मैंने तुम दोनों को बुलाया। फिर वो अपने लिए नूडल्स ऑर्डर करते हैं। पन कहता है ओ मैं तो बताना भूल ही गया कि मुझे वेजिटेबल्स नहीं चाहिए। चैन उसके बाउल में से वेजिटेबल को निकाल देता है। पन उसे thanks कहता है। पन को नूडल्स ना बहुत ज़्यादा गर्म लग रहे होते हैं और वो चैन का फेस पकड़ के कहता है ये बहुत ज़्यादा हॉट है, ब्लो करो ना। चैन उसके मुंह के अंदर ब्लो करने लगता है और उन दोनों को ऐसे देख के ना तैन को और ज़्यादा लोनली फील होने लगता है और वो सोचता है कि मैंने इन दोनों को बुलाया ही क्यों, अब मुझे और ज़्यादा लोनली फील हो रहा है, मैं क्या करूँ। पीम बेचारा पुम का इंतज़ार कर रहा होता है कि कब वो आएगा और वो उसे बार बार कॉल भी कर रहा होता है। पुम देखता है पीम ने उसे बहुत सारी कॉल्स की हुई थी।
और वो उसे कॉल बैक करता है, लेकिन तब तक पीम का फ़ोन डेड हो चुका था। पुम सोचता है पीम अब तक तो घर चला गया होगा और वो बिना किसी टेंशन के सो जाता है। दूसरी तरफ पीम बेचारा तब तक इंतज़ार करता है पुम का जब तक कि मॉल वाले उसे नहीं कह देते कि हमारा मॉल बंद करने का टाइम हो गया है, अब आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। वो बेचारा सारे शॉपिंग बैग्स लेकर अपने घर जाता है। आंटी पुई कहती है वाह तुमने इतनी सारी शॉपिंग की। पीम कहते हैं नहीं, ये सब मेरे फ्रेंड का है। आंटी पुई कहती है तुम्हारा फ्रेंड बहुत रिच लगता है। पीम कहता है हाँ, उसकी फैमिली बहुत ज़्यादा रिच है। आंटी पुई कहती है कहीं तुम्हें छोटा फील तो नहीं हो रहा, देखो अगर तुम्हें कुछ भी चाहिए तो अपने बर्थडे वाले दिन तुम कुछ भी ले सकते हो, मैं तुम्हें शॉप पर लेकर जाऊंगी। पीम कहता है नहीं, मुझे ये सब पसंद नहीं है। अच्छा तो अब मैं सोने के लिए चलता हूँ। और वो अपने बेडरूम में चला जाता है और अपने फ़ोन को चार्ज करता है। तभी उसे किसी का फ़ोन आता है। उसे लगता है पुम ने कॉल किया है, तो वो कॉल उठाते ही कहता है तुम कहाँ चले गए थे, मैंने तुम्हारा कितना इंतज़ार किया, तुम ठीक तो हो ना? क्या वो कहता है किसका इंतज़ार किया? पीम एकदम से घबरा जाता है और कहता है क्यों तुम, मैंने किसी का इंतज़ार नहीं किया। क्यों कहता है तुम मेरी कॉल्स क्यों नहीं उठा रहे थे? पीम कहता है मेरा फ़ोन डेड हो गया था। क्यों कहता है तुमने कहा कि तुम इंतज़ार कर रहे थे, तुम किसका इंतज़ार कर रहे थे? पीम कहता है किसी का नहीं, मैंने कहा ना। क्यों कहता है तुम ना बहुत ज़्यादा काइंड हो। पीम कहता है थैंक यू सो मच, तुम्हें मेरी कितनी ज़्यादा परवाह है। और फिर उसे बाय कह के शावर लेने के लिए चला जाता है। क्या वो अपने आर्ट को बनाने के बाद वहाँ से जाने लगता है, लेकिन तभी वो तोई को देखता है जो कि मोल्डिंग कर रहा होता है। वो उसके पास जाता है और कहता है कि इतनी रात को तुम यहाँ पर, ये सेफ नहीं है। तोई कहता है पर अब तो तुम मेरे पास हो ना। क्या वो फिर उसके पास बैठ जाता है और कहता है ठीक है तो मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। तोई कहता है तो अब मैं तुम्हें तोई का मास्टर कह सकता हूँ। क्या वो उसके सर में मारता है जिससे ना उसके फोरहेड पर मिट्टी लग जाती है। क्या वो उसे बड़े प्यार से साफ करने लगता है और कहता है कि तुम ना पानी में गिरी हुई बिल्ली जैसे लग रहे हो। तोई बड़े प्यार से उसकी तरफ देखने लगता है। क्या वो उससे दूर हो जाता है। तोई अपने आर्ट को बनाने लगता है, लेकिन फिर उसे मस्ती सूझती है और वो क्यों की नाक पर मिट्टी लगा देता है। फिर क्या, दोनों एक दूसरे को मिट्टी लगाने लगते हैं। पीम बहुत ज़्यादा टेंशन में होता है पुम को लेकर कि कहीं उसे कुछ हो तो नहीं गया, और वो उसे मैसेज करने लगता है कि तुम ठीक तो हो ना। लेकिन वो इस मैसेज को डिलीट करके लिखता है कि कल मैंने तुम्हारा बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया, तुम आए क्यों नहीं। लेकिन वो इस मैसेज को भी डिलीट कर देता है और फिर तैन को मैसेज करता है और पूछता है कि क्या तुमने पुम को देखा। तैन कहता है हाँ, हम एक ही क्लास में हैं और वो मेरे साथ ही बैठा है और पता नहीं क्यों आज वो बहुत ज़्यादा खुश है। पुम समझ जाता है कि पुम ने उसे तंग करने के लिए उसके साथ ये प्रैंक किया। उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। तो ही बैठ कर ना ड्राइंग कर रहा होता है, तभी उसके सामने एक डॉगी आ जाता है जिसे देखकर तोई को एक बहुत ही स्वीट सा मोमेंट याद आने लगता है। जब तोई कैफ़े के अंदर बैठा होता है और कैफ़े के बाहर ना क्यों बैठा होता है जो कि ड्राइंग कर रहा होता है, उसके सामने आकर एक डॉगी बैठ जाता है। क्यों उसे वहाँ से भगा रहा होता है, लेकिन वो डॉगी वहाँ से हिलता ही नहीं। गुस्से में क्यों ही वहाँ से चला जाता है और ये सब देख के ना तोई बहुत ज़्यादा स्माइल कर रहा होता है क्योंकि क्यों उसे बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा होता है। वेटर वहाँ पर आ जाता है और तोई से कहता है क्या हुआ, तुम क्या देख रहे हो? तोई कहता है कुछ नहीं। और फिर वो पूछता है कि तुम्हारी शॉप पर ये सारी ड्राइंग्स जो हैं वो क्या तुमने ख़रीदी हैं? वो कहते हैं नहीं नहीं, ये मेरे जूनियर ने बनाई हैं। तो ही कहता है तुम्हारा जूनियर तो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और ये जूनियर कोई और नहीं क्यों है। वेटर कहता है तुम्हें पता है मेरा जूनियर ना तुम्हारी ही एज का है। तो ये सुनकर थोड़ा सैड हो जाता है और कहता है देखो ना वो मेरे ही एज का है पर मुझसे कई गुना ज़्यादा इनक्रेडिबल है और मुझे देखो मुझे तो कुछ भी नहीं आता। वो लड़का उसे प्यार से समझाता है कि देखो सक्सेस का एज से कुछ भी लेना देना नहीं है, बस तुम्हें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। उस लड़के ने भी तो इतनी ही मेहनत की है तभी आज वो इतना अच्छे से ड्राइंग कर पाता है और अगर तुम भी मेहनत करोगे तो तुम भी उसकी तरह ड्राइंग कर पाओगे। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं तो ये सब सोच के ड्राइंग कर रहा होता है। तभी पीछे से क्या आ जाता है और कहते हैं तुम क्या कर रहे हो? तो की ड्राइंग थोड़ी सी ख़राब हो जाती है और वो कहता है कि देखो तुमने क्या किया। क्यों कहता है तो क्या हुआ, तुम इसे इरेज करके फिर से भी तो बना सकते हो ना। तो ही कहता है पर मेरी पेंसिल भी टूट गई, ये देखो। क्यों उसकी पेंसिल को शार्प करके देता है और कहता है हमारे सीनियर मेंटोर ने ना तुम्हें आज रात मील के लिए बुलाया है तो तुम ज़रूर आना। टोई कहता है पर कभी तुमने मुझे कोई स्नैक्स ट्रीट क्यों नहीं किया? तुमसे ज़्यादा तो पीम ने कई बार मुझे ट्रीट दी है। क्यों कहता है तो तुम्हें ना पीम को ही अपना टीचर बनाना चाहिए। तो ही कहते हैं नहीं नहीं मेरा वो मतलब नहीं था। क्यों फिर अपनी पॉकेट से कैंडी निकाल के तोई को देता है। तोई कहते हैं ये क्या सिर्फ एक कैंडी? क्यों कहता है देखो मैंने तुम्हें दिल दिया है, वो ट्रॉफी ना दिल की शेप की होती है। फिर वहाँ पर पीम आ जाता है अपनी ड्राइंग के साथ। क्यों कहता है क्या तुम्हें वो कुत्ते का बच्चा मिला? पीम कहता है तुम किसकी बात कर रहे हो, एक कुत्ते के बच्चे से तो मैं बात कर रहा हूँ। क्यों कहता है सीरियसली मैं उसकी बात कर रहा हूँ जिसने तुम्हें वेट करवाया। पीम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहता है वो मर गया, क्यों मैं वर्कशॉप जा रहा हूँ, क्या तुम भी आओगे? क्यों कहता है मैं अभी आता हूँ, तुम चलो। पीम अपने वर्कशॉप में चला जाता है अपनी ड्राइंग बनाने के लिए, वही ड्राइंग जो कि पुम ने ख़राब कर दी थी। पुम उसे मैसेज करता है कि मुझे तुमसे मिलना है। पुम पीम को अपने कार में बिठा रहा होता है और तैन ये सब देख लेता है और सोचता है ये तो पीम है ना। पुम पीम को अपने घर लेकर आता है और उसे कहता है मेरे कपड़े वॉश करो, वॉशिंग मशीन नहीं है तो तुम्हें अपने हाथों से ही वॉश करने पड़ेंगे। पीम अपने पैरों से पुम के कपड़े वॉश करने लगता है। पुम उसे रोकता है और कहता है ऐसे तो तुम मेरे सारे कपड़े ख़राब कर दोगे। पीम उसके ऊपर पानी गिरने लगता है, वो दोनों ही ना गीले हो जाते हैं। कपड़े वॉश करने के बाद पीम कहता है अब तुम्हें और क्या चाहिए। पुम कहता है मेरे लिए खाना बनाओ। पीम कहता है पर मुझे कुकिंग नहीं आती। पुम कहता है मैंने कहा ना तुम्हें मेरे लिए खाना बनाना है तो बनाना ही पड़ेगा। पीम उसके लिए एक डिश बना देता है। पुम कहता है पहले तुम्हें खाना पड़ेगा, क्या पता तुमने इसमें जहर मिला दिया हो। पीम उसे खाता है और अजीब सा फेस बनाता है। उसके बाद पुम उसे खाता है और कहता है छी ये कितना गंदा खाना है, तुमने जानबूझकर ऐसा किया ना, तुम मेरे साथ प्रैंक कर रहे हो ना। पीम गुस्से में कहता है प्रैंक प्रैंक तो तुमने किया मेरे साथ, कल मैंने तुम्हारा इतना इंतज़ार किया पर तुम नहीं आए। पुम कहता है क्या तुमने मेरा इंतज़ार किया था? पीम कहता है और नहीं तो क्या, तुमने कहा इंतज़ार करना तो मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया, पर तुम्हारे जैसा इंसान विश्वास के लायक ही नहीं है, और वहाँ से चला जाता है। पुम को बहुत ज़्यादा गिल्टी फील हो रहा होता है कि पीम ने उसका इतना इंतज़ार किया और वो तो टेंशन फ्री होकर सो रहा था। तोई और क्यों क्लब में आते हैं। वो सभी बातें ही कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर एक लड़का आ जाता है जो तोई के साथ फ्लर्ट करने लगता है और कहता है तुम्हें आर्ट्स पसंद है ना, मुझे भी आर्ट्स बहुत ज़्यादा पसंद है। तोई कहता है तुम्हें कौन से स्टाइल का वर्क अच्छा लगता है। क्यों तोई से कहता है कि तुम अपने आर्ट को गैलरी कॉन्टेस्ट में क्यों नहीं रखते। तोई सैड होकर कहता है मेरा आर्ट इतना भी अच्छा नहीं है। क्यों कहता है जब तक कि तुम सबमिट नहीं करवाओगे तब तक तुम कैसे कह सकते हो कि वो अच्छा है या फिर नहीं। वो लड़का फिर तोई से कहता है कि वैसे तुम घर कैसे जाने वाले हो, क्या मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ? क्यों कहता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ये मेरा जूनियर है और मैं इसका अच्छे से ध्यान रख सकता हूँ। वो लड़का वहाँ से चला जाता है। क्यों का फ्रेंड कहता है क्यों तुम तो अपने स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो। तोई भी क्यों को देख रहा होता है। ओम अपने फ्रेंड के पास बैठा होता है और उसे अभी भी बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा होता है कि पीम ने कल उसका इंतज़ार किया, और वो अपने फ्रेंड से कहता है कि मेरा एक फ्रेंड है जिसने ना अपने एक फ्रेंड के साथ प्रैंक किया, उसे मॉल में छोड़कर चला गया और कहा कि इंतज़ार करना मैं ज़रूर आऊँगा, पर वो वापस नहीं आया। पर मेरे फ्रेंड का ये इंटेंशन नहीं था कि वो उसका इंतज़ार करे, उसे लगा कि वो चला जाएगा पर उसने उसका इंतज़ार किया। अगर तुम उसकी जगह होते तो तुम क्या करते? उसके फ्रेंड समझ जाते हैं कि पुम अपने फ्रेंड की नहीं अपनी बात कर रहा है और कहते हैं कि तुम्हें ना उसे सॉरी कह देना चाहिए और उसे पूछना चाहिए कि उसने तुम्हारा इंतज़ार क्यों किया।
पुम वहाँ से चला जाता है। पुम ना फिर पीम के पास जाता है। पीम जो कि अपनी ड्राइंग बना रहा था और उसने ना काफ़ी हद तक अपनी ड्राइंग बना ली थी। पीम उसकी पेंटिंग देखकर कहता है, अच्छा तो ये है तुम्हारी पेंटिंग, ये तो कंप्लीट होने वाली है। पीम कहता है हाँ, एक बार ये कंप्लीट हो जाए उसके बाद तुम मेरा चेहरा कभी नहीं देख पाओगे। पुम कहता है प्लीज़ तुम इसे इतनी जल्दी कंप्लीट मत करो। पीम कहता है बोलो ना क्या करवाना है तुम्हें मुझसे। पुम उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि तुम वो सब करोगे ना जो मैं तुमसे कहूँगा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना।